Hey everyone, welcome back my YouTube channel. अगर आपको बार बार थकान होती है, कमजोरी रहती है, आपके शरीर में बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है, खून की कमी है, कुछ भी काम करने का मन नहीं करता है, आपके सिर में, कमर में बार बार दर्द होता है, तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ताकतवर और एनर्जी से भरपूर लड्डू, जिसको खाते ही आपको इतनी एनर्जी मिलेगी कि आप फिर से दौड़ने लगेंगे। इस एक लड्डू को खाने से आपको पूरे दिन की एनर्जी और न्यूट्रिशन की जो ज़रूरत होती है वो पूरी हो जाती है। तो चलिए दोस्तों, हम ये एनर्जी से भरपूर लड्डुओं को बनाते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर 250 ग्राम अखरोट लिया है। अब हमें इसे मिक्सर में दरदरा पीस लेना है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अखरोट में भरपूर मात्रा में आयरन, मैग्नीशियम और सल्फर होता है, जो हमारे शरीर में खून की कमी को पूरा करता है, यानी कि शरीर में खून को बढ़ाता है, साथ ही शरीर को एनर्जी देता है। इसके अलावा अखरोट हमारे शरीर से थकान, कमजोरी, सर दर्द, कमर दर्द, मांसपेशियों में जकड़न जैसी समस्याओं को बहुत जल्द दूर करता है। ये देखिए दोस्तों, हमें अखरोट को इस तरह दरदरा पीसना है। इसका बिल्कुल भी फाइन पाउडर नहीं बनाना है, वो इसलिए क्योंकि अखरोट के छोटे-छोटे दाने लड्डुओं में एक शानदार क्रंची टेस्ट देंगे। लेकिन यदि आप इन लड्डुओं को बूढ़े बुजुर्गों को खाने के लिए देते हैं तो उनके लिए आप इसका फाइन पाउडर बना सकते हैं, ताकि उन लोगों को चबाने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों अब हमें एक कढ़ाई में 150 ग्राम सफ़ेद तिल लेना है और इसके साथ ही इसका आधा यानी कि 75 ग्राम काले तिल लेना है। दोस्तों हम ये दोनों तिलों को मिलाकर लो फ्लेम में ड्राई रोस्ट कर लेंगे, यानी कि सूखा सेक लेंगे। दोस्तों बारिश का मौसम शुरू होते ही जिन लोगों को सर्दी, खांसी, जोड़ों में दर्द, कमर दर्द और मौसमी बीमारियां होने लगती हैं, तो उनको बारिश के मौसम के स्टार्टिंग से ही तिल को खाना शुरू कर देना चाहिए। फिर वो जल्दी से बीमार नहीं पड़ेंगे। तिल हड्डियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें भरपूर मात्रा में आयरन होता है, प्रोटीन होता है और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी इसमें बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो हमारी बढ़ती एज यानी कि उम्र के इफेक्ट को कम करता है, साइंस ऑफ एजिंग को दूर करता है, शरीर को ताकत देता है, थकान और शरीर में किसी भी प्रकार के दर्द को दूर करता है। दोस्तों जब तिल चटकना बंद हो जाए और इसमें से अच्छी खुशबू आने लगे तब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल करके ठंडा कर लेंगे। दोस्तों जब तिल ठंडा हो जाए तो इसे भी हम मिक्सचर में डालकर अखरोट की तरह दरदरा पीस लेंगे।
तो दोस्तों, आप देख सकते हैं अखरोट के पाउडर की तरह हमने इस तिल को भी दरदरा पीस लिया है, जिससे ये दोनों इंग्रेडिएंट्स लड्डुओं में क्रंची टेस्ट देंगे। दोस्तों, अब हमें बिना छिलके वाली 150 ग्राम रोस्ट की हुई मूंगफली लेना है और इसे भी हमें अखरोट और तिल की तरह दरदरा पीस लेना है। किराना की दुकान या ग्रोसरी स्टोर पर ये रोस्ट की हुई मूंगफली आसानी से मिल जाती हैं, तो आप इसे बहुत ही आराम से ले सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मूंगफली की न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत अधिक होती है। इसमें काजू बादाम जैसे न्यूट्रिशियस तत्व होते हैं, साथ ही ये काजू बादाम से भी ज़्यादा सस्ती होती हैं। दोस्तों, मूंगफली में protein, carbohydrate, vitamin B six होता है। साथ ही साथ मूंगफली बहुत ज़्यादा पौष्टिक और शक्तिवर्धक होती हैं।
इन लड्डुओं में मूंगफली को ऐड करने से इन लड्डुओं की ताकत कई गुना बढ़ जाती है। अब इन तीनों चीज़ों को आप आपस में मिलाकर अच्छे से मिला लीजिए। और फिर इसमें 100 ग्राम घी डालकर एक बार और अच्छे से मिला लीजिए। दोस्तों, लड्डू बनाने के लिए हमने अखरोट, तिल और मूंगफली को अलग-अलग इसलिए पीसा है क्योंकि इनमें से कोई चीज़ जल्दी पिस जाती है और कोई चीज़ थोड़ा सा टाइम ले लेती है। ऐसे में सबको एक साथ पीसने से जल्दी पिसने वाली चीज़ का एकदम बारीक पाउडर बन जाता है, जबकि हमें ये तीनों चीज़ें दानेदार चाहिए। दोस्तों, अब इन लड्डुओं के लिए हमें तीन पाव यानी कि 750 ग्राम गुड़ लेना है और इसे लो फ्लेम में कढ़ाई में डाल करके मेल्ट कर लेना है, यानी कि पिघला लेना है। आप चाहें तो दोस्तों गुड़ के छोटे-छोटे टुकड़े करके इसे कढ़ाई में डाल सकते हैं। दोस्तों, गुड़ शरीर में Immunity को बढ़ाता है, हमारे शरीर में खून की कमी को पूरा करता है, यानी कि खून बनाता है और हमारी हड्डियों और मांसपेशियों को भी मजबूत बनाता है। इसलिए ये थकान, कमजोरी, सर दर्द, बदन दर्द, कमर दर्द और जोड़ों घुटनों का दर्द के लिए ये एक रामबाण दवा है। ये देखिए दोस्तों, हमारा गुड़ अच्छे से पिघल गया है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और जो अखरोट, तिल और मूंगफली का हमने ऑलरेडी मिक्सचर बना करके रखा हुआ है उसे हम इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए दोस्तों, सभी चीज़ें आपस में अच्छी तरीके से मिक्स हो गई हैं। अब इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे ताकि इसके लड्डू बिल्कुल उसी तरह बन सके जिस तरह हम सर्दियों में तिल के लड्डू बनाते हैं। दोस्तों, इस मिक्सचर को हमें पूरी तरह ठंडा नहीं करना है, वरना लड्डू नहीं बनेंगे। दोस्तों, इसको इतना गर्म रखना है कि इसे हम छू सकें और आसानी से लड्डू बना सकें। लड्डू बनाने के लिए हाथों में थोड़ा सा घी लगा लें ताकि ये मिक्सचर हाथों में ज़्यादा चिपके नहीं, जिसे हम इसे मनपसंद के लड्डू बना करके तैयार कर सकें। दोस्तों, आप ये देख सकते हैं बहुत इजीली ये गोल गोल लड्डू बन रहे हैं। दोस्तों, आप लड्डू बनाते बनाते अगर आपका ये मिक्सचर ठंडा हो जाए तो आप इसे लो फ्लेम पर फिर से थोड़ा सा गर्म करके बड़ी ही आसानी से ये लड्डू बना सकते हैं। इन लड्डुओं को बनाने के बाद जब ये लड्डू अच्छे से सेट हो जाएं और ठंडा हो जाएं, तब किसी भी एयर टाइट कंटेनर में डालकर 10 से 15 दिन के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं और इसे अपनी डेली डाइट में शामिल कर सकते हैं। तो इस तरह से ये हमारे एनर्जी से भरपूर खून की कमी को दूर करने वाले, थकान, कमजोरी, सर दर्द, कमर दर्द, घुटनों में दर्द, बदन दर्द दूर करने वाले कमाल के ये लड्डू कुछ ही मिनटों में बन करके तैयार है। तो दोस्तों, आप भी इन लड्डुओं को बनाइए और अपनी सेहत बनाइए। साथ ही ये मेरी आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक और एक शेयर ज़रूर करना। साथ ही हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना ऐसे ही हेल्दी इफ़ेक्टिव रेसिपीज़ के लिए। सो फ्रेंड्स, अब मिलते हैं हमारी ऐसे ही हेल्दी इफ़ेक्टिव रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए till then take care of your lovely self. Bye.